हेलो my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग rrb ALP एग्जाम 10 अगस्त 2018 की सेकेंड शिफ्ट में गणित से पूछे गए सभी प्रश्न को एकदम बेसिक से समझेंगे। आज का ये क्लास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का पांचवा प्रैक्टिस क्लास है। अगर आपने इससे पहले के क्लास को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पे क्लिक करके उस क्लास को भी देख लीजिए। तो चलिए हम लोग आज के क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक वर्गाकार खेल का क्षेत्रफल एक सौ छियानवे वर्ग मीटर है, इसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी है? देखिए, एक वर्गाकार खेल का मैदान है, इस मैदान का आपको क्षेत्रफल दिया गया है और आपसे पूछा गया है प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी है। देखिए, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है? तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा स्क्वायर। क्षेत्रफल आपको कितना दिया गया है? तो क्षेत्रफल दिया गया है एक सौ छियानवे। एक सौ छियानवे बराबर हो जाएगा ए स्क्वायर। ए का वैल्यू निकालेंगे, स्क्वायर हटाएंगे, इस साइड आ जाएगा रूट, तो ए बराबर वैल्यू कितना आ जाएगा? ए बराबर वैल्यू निकल के आ जाएगा चौदह। चौदह का स्क्वायर होता है एक सौ छियानवे, तो प्रत्येक भुजा की लंबाई आ गया चौदह। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर दो है, लालू और बालू की आयु का अनुपात वन रेशियो दो है, सात वर्ष बाद यह अनुपात थ्री रेशियो फाइव हो जाता है, तो बड़े व्यक्ति की आयु कितनी है? देखिए, लालू और बालू की आयु का रेशियो कितना दिया गया है? तो लालू और बालू की आयु का रेशियो आपको दिया गया है वन रेशियो दो, तो इसको लिख सकते हैं वन एक्स अपॉन में टू एक्स। आगे क्वेश्चन में कहा गया है सात वर्ष बाद इन दोनों की आयु का रेशियो हो जाता है थ्री रेशियो फाइव, तो इसको लिख सकते हैं थ्री अपॉन में फाइव। अब इसको सॉल्व करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, वन एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, तो संख्या आ जाएगा फाइव एक्स प्लस में आ जाएगा पैंतीस, बराबर में वैल्यू कितना आ जाएगा? तो बराबर में वैल्यू आ जाएगा सिक्स एक्स प्लस में आ जाएगा ट्वेंटी वन। अब देखिए सिक्स एक्स में से फाइव एक्स माइनस करेंगे कितना आ जाएगा? वन एक्स आ जाएगा। पैंतीस में से इक्कीस को घटाएंगे कितना आ जाएगा? संख्या आ जाएगा चौदह, तो एक्स का वैल्यू निकल के आ गया चौदह। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है तो बड़े व्यक्ति की आयु कितनी है? तो बड़े व्यक्ति की आयु है रेशियो में दो एक्स, एक्स का वैल्यू रखेंगे चौदह, तो कितना आ जाएगा? दो मल्टीप्लाई चौदह करेंगे संख्या आ जाएगा अट्ठाईस, तो बड़े व्यक्ति की आयु हो जाएगा अट्ठाईस वर्ष। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर।
अगला क्वेश्चन नंबर तीन है, दो और अंठानवे के बीच मध्य अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए आपको संख्या दिया गया है दो, इसके बाद दिया गया है अंठानवे। आपसे पूछा गया इन दोनों के बीच मध्य अनुपात क्या होगा। तो मध्य अनुपात निकालने के लिए इन दोनों को करेंगे आपस में मल्टीप्लाई और इसके ऊपर लगाएंगे रूट। इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, तो इसको सॉल्व करने के बाद संख्या आ जाएगा वन नाइन्टी सिक्स। एक सौ छियानवे किसका वर्गमूल होता है, तो एक सौ छियानवे होता है चौदह गुने चौदह, यानी रूट से बाहर निकालेंगे कितना आ जाएगा, तो संख्या आ जाएगा चौदह। ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर चार में आपसे पूछा गया है, इस संख्या में चार और दो के स्थानीय मान का अंतर कितना होगा। देखिए आपको संख्या दिया गया है eight double three seven four nine five zero two, इसमें चार और दो के स्थानीय मान का अंतर आपसे पूछा गया है। तो इस चार का स्थानीय मान निकालेंगे क्या आएगा, तो इसका वैल्यू हो जाएगा चार के बाद चार जीरो, क्योंकि चार के बाद चार डिजिट है, ठीक है। अब इस दो का स्थानीय मान निकालेंगे कितना आएगा, तो इस दो का स्थानीय मान हो जाएगा दो। इन्हीं दोनों का अंतर आपसे पूछा गया है, तो इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा, थ्री के बाद ट्रिपल नाइन हो जाएगा, इसके बाद संख्या आ जाएगा एट। तो कौन सा ऑप्शन में दिया गया है इस प्रकार से, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर पाँच है, संख्या चालीस प्राप्त करने के लिए संख्या छप्पन अपॉन में नाइन को किससे गुना किया जाना चाहिए। देखिए आपको संख्या दिया गया है छप्पन अपॉन में नाइन, इस संख्या को मान लेते हैं एक्स से गुना करने के बाद संख्या प्राप्त होता है चालीस। अब देखिए आठ से काटेंगे छप्पन कट जाएगा सेवन बार में, चालीस कट जाएगा फाइव बार में। एक्स बराबर वैल्यू निकल के कितना आ जाएगा, तो एक्स बराबर वैल्यू निकल के आ जाएगा नाइन मल्टीप्लाई में फाइव करेंगे तो संख्या आ जाएगा पैंतालीस, अपॉन में आ जाएगा सेवन, तो एक्स का वैल्यू निकल के आ जाएगा पैंतालीस अपॉन में सेवन। ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जिसमें आपको ए बराबर वैल्यू दिया गया है, इसके बाद बी बराबर भी वैल्यू दिया गया है। आपसे पूछा गया है ए बी का मान कितना आएगा। देखिए ए बराबर वैल्यू आपको दिया गया है माइनस का चौदह प्लस का चार, इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, तो ए का वैल्यू निकल के आ जाएगा माइनस का दस। इसके बाद बी का वैल्यू आपको दिया गया है फोर माइनस का चौदह, इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, तो बी बराबर वैल्यू निकल के आ जाएगा माइनस का दस। आपसे पूछा गया है ए मल्टीप्लाई बी क्या होगा, तो ए बराबर वैल्यू आ गया है माइनस का दस और बी बराबर भी वैल्यू दिया गया है माइनस का दस, इसको सॉल्व करेंगे संख्या आ जाएगा प्लस में एक सौ, प्लस में आ जाएगा इसका वैल्यू एक सौ। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर।
अगला क्वेश्चन है बोडमास का। इस समीकरण को सॉल्व करके बताना है इसका राइट आंसर कितना आएगा। देखिए साठ में जब पाँच से डिवाइड करेंगे तो संख्या आ जाएगा बारह। इसके बाद ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, आठ को डिवाइड करेंगे दो से तो चार बार में संख्या कट जाएगा, सोलह में से चार घटाएंगे संख्या आ जाएगा बारह। इसके बाद है डिवाइड, इसके बाद संख्या है तीन, तीन से काटेंगे बारह कट जाएगा चार बार में, बारह गुने चार करेंगे कितना आ जाएगा, संख्या आ जाएगा अड़तालीस। तो ऑप्शन सी हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर आठ में आपसे पूछा गया है संख्या चार हजार छह सौ चौबीस का वर्गमूल क्या होगा। देखिए ऑप्शन बी में आपको संख्या दिया गया है छियासठ, छियासठ में लास्ट का यूनिट डिजिट है सिक्स, जब सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, यूनिट डिजिट आएगा सिक्स। इसी प्रकार ऑप्शन सी में आपको वैल्यू दिया गया है चौंसठ, चौंसठ में लास्ट का यूनिट डिजिट है फोर, जब फोर का स्क्वायर करेंगे तो संख्या आ जाएगा सिक्स, और हमें लास्ट में यूनिट डिजिट कितना चाहिए तो हमें चाहिए चार, इसलिए ये दोनों ऑप्शन हो जाएगा रॉन्ग। ऑप्शन डी में आपको संख्या दिया गया है बहत्तर, मान लेते हैं बहत्तर का स्क्वायर आपको नहीं पता, सत्तर का स्क्वायर तो आसानी से निकाल सकते हैं, सत्तर का स्क्वायर हो जाएगा फोर नाइन डबल जीरो, उनचास सौ आ जाएगा सत्तर का स्क्वायर। हमें संख्या कितना चाहिए तो हमें संख्या चाहिए चार हजार छः सौ चौबीस। जब सत्तर का स्क्वायर उनचास सौ है तो बहत्तर का स्क्वायर करेंगे तो इससे भी ज़्यादा आएगा इसका वैल्यू, इसलिए ये ऑप्शन हो जाएगा रॉन्ग। अब एक ही ऑप्शन बच गया ऑप्शन ए, जो हो जाएगा इस प्रश्न का सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर नाइन है, सीता की बाल्टी की धारिता रामू की बाल्टी से तीन गुना है। सीता एक खाली ड्राम को भरने के लिए साठ बार बाल्टी पलटती है। यदि सीता और रामू दोनों मिलकर ड्राम को भरने लगते हैं तो उन दोनों को कुल कितनी बार बाल्टी भरकर ड्राम में पलटनी होगी। देखिए सीता को दर्शा रहे हैं एस से और रामू को दर्शा रहे हैं आर से। क्वेश्चन में कहा गया है सीता की बाल्टी की क्षमता रामू की बाल्टी की क्षमता से तीन गुना है, इसका रेशियो आ जाएगा थ्री रेशियो वन। आगे क्वेश्चन में कहा गया है सीता एक खाली ड्राम को भरने के लिए साठ बार बाल्टी पलटती है। सीता की बाल्टी की क्षमता है तीन लीटर, तो साठ बार में कितना लीटर हो जाएगा, तो साठ बार में हो जाएगा एक सौ अस्सी लीटर। ड्राम की क्षमता आ गया एक सौ अस्सी लीटर। आगे क्वेश्चन में कहा गया है यदि सीता और रामू दोनों मिलकर ड्राम को भरने लगते हैं तो उन दोनों को कुल कितनी बार बाल्टी भरकर ड्राम में पलटनी होगी।
सीता की बाल्टी की क्षमता है तीन लीटर और रामू की बाल्टी की क्षमता है एक लीटर। दोनों मिल करके कितना लीटर पानी भरेगा? तो दोनों मिल करके एक बार में चार लीटर पानी भरेगा। ड्राम की टोटल क्षमता है 180 लीटर। चार से जब डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा? 45 बाल्टी पलटना पड़ेगा इस ड्राम को भरने के लिए। तो ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर दस है, पाइप ए और बी किसी टंकी को चार घंटे और दस घंटे में भर सकता है, जबकि पाइप सी उसी टंकी को छः घंटे में खाली कर सकता है। यदि टंकी का थ्री अपॉन में फोर भाग भरा हो तो तीनों पाइप के द्वारा कितने समय में टंकी भरेगी? देखिए, पाइप ए जो है किसी टंकी को चार घंटे में भर सकता है, पाइप बी उसी टंकी को दस घंटे में भर सकता है और एक तीसरा पाइप है सी जो उसी टंकी को छः घंटे में खाली कर सकता है। ये पाइप खाली करता है तो इसके ऊपर साइन यूज करेंगे माइनस का। अब इन तीनों का एलसीएम निकालेंगे कितना आ जाएगा, तो इन तीनों का एलसीएम आ जाएगा साठ। चार से डिवाइड करेंगे संख्या कट जाएगा साठ पंद्रह बार में, दस से डिवाइड करेंगे छः बार में कट जाएगा, छः से डिवाइड करेंगे संख्या कट जाएगा दस बार में। अब देखिए क्वेश्चन में कहा गया यदि टंकी का थ्री अपॉन में फोर भाग भरा हो तो तीनों पाइप के द्वारा कितने समय में टंकी भरेगी। देखिए टंकी का टोटल क्षमता है साठ लीटर का, टंकी का टोटल क्षमता है साठ लीटर, इसका थ्री अपॉन में फोर भाग पहले से भरा हुआ है, तो टंकी के अंदर कितना लीटर पानी पहले से है, तो टंकी के अंदर पैंतालीस लीटर पानी पहले से भरा हुआ है, पंद्रह लीटर पानी खाली है टंकी में। इस पंद्रह लीटर को भरेगा कौन, इस पंद्रह लीटर को भरेगा तीनों पाइप। ए एक घंटा में पंद्रह लीटर पानी भरता है, बी एक घंटा में छः लीटर पानी भर सकता है और सी जो है एक घंटा में दस लीटर पानी खाली कर सकता है। तो ओवरऑल एक घंटा में कितना लीटर पानी जाएगा टंकी में, ओवरऑल एक घंटा में टंकी में पानी जाएगा ग्यारह लीटर। तो पंद्रह अपॉन में ग्यारह घंटे का समय लगेगा इस टंकी को भरने के लिए। तो ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, यदि भुजा एक इकाई हो तो वर्ग का क्षेत्रफल इसकी भुजा के बराबर होता है। तो आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही दिया गया है। तो इसका राइट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह आगे का क्लास कंटिन्यू मिलता रहे।